कॉंग्रेस के लोकसभा में कॉंग्रेस के नेता मलीकारजन खरगे जी ने जो राजनेतिक प्रस्ताव यहाँ पर रखा उसका मैं यहाँ पर समर्थन करने के लिए खड़ा हूँ दिली से लेकर जम्मु कश्मीर से कन्या कुमारी तक यहाँ पर पुरे देश का नेतरुत्व यहाँ पर बैठा है कॉंग्रेस का कारेकरता यहाँ पर आया है और खरगे जी ने जो बात कही उसको मैं आगे लेकर जाना चाहूंगा कि हर कारेकरता के मन में एक ख्याल है और वो ख्याल यह है कारेकरता के मन में एक सोच है और वो सोच है सरफरोशी की तमना सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुए का दिल में है यह भूमिका लेकर यह भूमिका लेकर कॉंग्रेस का कारेकर आज यहाँ पर आया है महत्मा गांदी जी ने इस देश के राश्टपिता महत्मा गांदी जी ने हम सब को एक सबक दिया था और उन्होंने कहा था कि जो आखरी आदमी है वो आखरी आदमी को लाब पहुंचे ये हमारी निती होनी चाहिए और पिछले 50-60 साल में पिछले 50-60 साल में अगर कॉंग्रेस ने क्या किया है तो आम आदमी को आखरी आदमी को मदद हो ये भूमी का कॉंग्रेस की रही पंचायत राजь की शुूरवाद इस देश के पहले प्रधान मंत्री पंडित जवारलाल नेरु जी के समय में हुई थी और जो दोर पंडित जवारलाल नेरु जी ने शुरू किया हमारे इस देश के पूरो प्रधान मंत्री राजीव जी ने 33 प्रतिशत आरक्षन की बात महिलाओ के लिए ना की उसके लिए सम्विधान में बदलाओ भी किया इसको आगे लेकर जाते हुए हमारे पूरो प्रधान मंत्री जी के नितरुतों में सोनिया जी के लीडर्शिप में हमने 50% का आरक्षन महिलाओं को देने की बात की और लाखों महिलाएं इस देश की राजनिती में पूरी ताकत से आने लगी है 50% अगर आबादी है तो 50% हक मिलना चाहिए ये सोनिया जी की सोच थी और उसमें हम आगे चलते गए मोदी जी तो बड़ी बात करते हैं वो कहते हैं बेटी बचाओं बेटी बड़ाओं वो कहते हैं महिलाओ को राजनीती में भागीदारी मिलनी चाहिए तो राज्य सवा में तो हमने वो प्रस्ताव पास किया क्या आपके पास वहुमत है आपके पास आपकी पूरी वहुमत की सरकार है महिला अरक्षन का बील कब आएगा ये सवाल पुरा देश आपको पुछना चाह रहा है इस राज्यकी विधान सभा में लोक सभा में पूरी महिलाओं को मदद मिले ये इसमें सोच है क्या मोदी जी इसके बारे में आगे लिकर जाना चाह रहा है अभी हमारे कॉंगरेस के अध्जिक्ष के रूप में राहूल जी ने जिम्यगारी समा ली लेकिन उसके पहले सोन्या जी अध्जिक्ष के रूप में इंध्रा जी ने काम किया सभी शेत्रों में एक बड़ा काम हुआ मैं भारतिय जंटा पार्टी से पुछना चाहरा हूँ मैं RSS से पुछना चाहरा हूँ आप महिलाओं के अधिकार की तो बात करते हो लेकिन क्या RSS के सरसंगचालक के रूप में एक महिला ने कभी काम किया है आप बताईए और आप पुछिए उनसे कि महिलाओं की भागिदारी की आप बात कर रहे हो क्यों राश्टी सरसंग में महिलाओं को स्थान नहीं है क्यों भारतिय जंटा पार्टी की अभी तक कोई महिला अधिक्षा बनी नहीं है और इसका जवाब इन लोगों के पास नहीं है इस देश में पहली महिला राश्टवती के रूप में कॉंग्रेस के कारेकाल में प्रतिवा पाठील जी बनी इंद्रा जी इस देश की पहली महिला प्रधान मंत्री के रूप में उनों ने काम किया हर जगह पर महिलाओ को ताक्ट देने के बाद कॉंग्रेस देखी अब खर्गेजी ने यहाँ पर महिला कॉंग्रेस की अगड़क्ष यहाँ पर समर्थन उसको कर रही है खर्गेजी ने युआउ की बाद यहाँ पर की हमारा देश एक युआ देश हमारा देश मोदी जी ने 2014 में जब सरकार में आप आये थे तो आपने हर साल दो करोड युवाव को रोजगार देने की बात कही है लेकिन पिछले चार सालों में भी दो करोड युवाव को रोजगार आप देने ही सके दस लाख लोगों को भी आप रोजगार देने ही सके और इसलिए आपकी कतनी और करनी में फरक है इस देश का युवाव जाग चुका है इस देश की युवाव को ये समझ आया है और इसलिए गुजरात में भी ये समझ आया कि जो गुजरात मॉडल की वो बात करते थे तेड़ सो जगह नहीं आएंगे तो हम सेलिप्रेशन नहीं करेंगे ऐसा भारतिये जनता पार्टी के अ कर दिया ये बात अब सब के सामने आई है मोदी साब कहते थे मैं न खाओंगा न खाने दूंगा मोदी साब कहते थे मैं रश्टाचार नहीं होने दूंगा अब नीरव मोदी का मामला हो ललित मोदी का मामला हो विजय माल्या ये सभी मामले ये क्या ब्रश्टाचार के मामल ब्यापम है, ऐसे कई सारे पिछले चार साल में हम सब के सामने इशूज आए है, अब मोदी जी ने नारा बजला है, मैं तो खाने दूंगा और कुछ लोगों को पारसल भी करके लेकर जाने दूंगा, ये इनका नारा है और इस आजेंटे में इनका काम चल रहा है, यहाँ पर RSS के सरसंगचालक ने बिच में आरक्षन हटाने की बात कही, OBC के Constitutional Amendment की बात, हमने सब ने पीछे लगकर ये Constitutional Amendment के बारे में हमने सरकार को कहा कि आप पास कीजिए, आप OBC के Commission को Constitutional Status दीजिए, पिछले दो सेशन में ये OBC की बात करते है, ये पिछडे वर्गों की बात करत है, लेकिन पिछले दो सेशन में OBC के Constitutional Amendment का, जो OBC कमिशन को Constitutional Amendment का जो बिल है, ये पास नहीं कर पाए, क्योंकि इनके मन में खोट है, इनको पिछले वर्गों को आरक्षन देना नहीं है, पिछले वर्गों को मदद करना इनका अजिंडा नहीं है, जब हमने इस देश का त पिछले नहीं हो सकते हैं, इनोंने तिरंगा का विरोत किया, इनोंने कहा तिरंगा हमारा राष्टिय ध्वज नहीं हो सकता, और आप देखिए, अब ये तिरंगा यात्रा निकालने पर भाग रहे हैं, इधर जा रहे हैं, तिरंगी की बात कर रहे हैं, जो पहले तिरंगा क तो धवच के रुप में भी मानते नहीं थे वो अब तिरंगा की बात करने लगे हैं मोदी जी कहते थे 56 इंच का सीना चाहिए 56 इंच का सीना चाहिए यह 56 इंच का सीना ऐसा है कि आप प्रधान मंद्री बने और उसके बाद आप कहा गए आप पाकिस्तान चले गए किसलिए च साल वो प्रधान मंत्री थे लेकिन पाकिस्तान को अपनी अवकाद याद जिलाने का काम प्रधान मंत्री मनमोन सिंजी ने उस वक्त किया था एक बार भी एक बार भी इस प्रकार की हरकत हमारी तरफ से नहीं हुई हम किसी के शादी में ने गए बगर बगर बुलावे के वे रिटनफिप के रूप में पठान कोट का हमला हुAST . पठान कोट मे पाकिस्तान के लोगों ने आकर वहाँ पर अटाक किया ! पठान कोट के बाद भी आपने क्या किया ? आपने ISI के एजन्ट को वहाँ पर आने का नेटा दिया ! इस देश के इतियास में पहली बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान के ISI का एजन्ट ओफिशली यहाँ पर अपने एरबेस में आया है और इसलिए यह 56 का सीना नहीं है यह 56 की बाद भी यह करने ही रहे और हमारे पार्टी के अध्यक्ष राहूल गांदी जी ने हर वक्त कहा है रा राहूल जी ने कहा कि वो बदला चाहते हैं हम बदलाव की राजनीती चाहते हैं राहूल जी ने कहा कि वो नपरत चाहते हैं हम महुबत चाहते हैं राहूल जी ने कहा कि वो तोड़ना चाहते हैं हम जोड़ना चाहते हैं और इसलिए साथियो इसलिए साथियो किसी शायर न का इंतजार ना कर तू इंकिलाब के आने का इंतजार ना कर हो सके तो खुद अब इंकिलाब पैदा कर हो सके तो खुद अब इंकिलाब पैदा कर बहुत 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 दन्यवाद